Hello, good morning to all of you and welcome to my channel B.Ed classes. देखिए, जो आज का हमारा टॉपिक है वो एजुकेशन प्लानिंग एंड मैनेजमेंट का, वो है Organisational Compliance। Organisation Compliance, देखिए Organisational Compliance का मतलब होता है कि संगठनात्मक अनुपालन। संगठनात्मक अनुपालन, कोई भी इंस्टीट्यूशन है उसको चलाने के लिए क्या होता है, कुछ रूल्स होते हैं, कुछ पॉलिसीज़ होती हैं, कुछ रेगुलेशंस होते हैं, कुछ लॉज होते हैं। किसी भी इंस्टीट्यूशन को चलाने के लिए क्या होते हैं, उसका कुछ अपना सिस्टम होता है, कुछ उसकी, उसकी कुछ पॉलिसीज़ होती हैं, कुछ रूल्स होते हैं, किस तरह किस काम को कैसे करना है, कैसे किस काम को कंडक्ट करवाना है, कैसे एंगेज करना है, कौन सी कमेटी कौन सा काम करेगी। इसी तरह जो हमारा है जी एजुकेशन प्लानिंग मैनेजमेंट में, ये किसके ऊपर बेस है Organisational Compliance, ये एजुकेशन सिस्टम के ऊपर, एजुकेशन मैनेजमेंट के ऊपर। इसी तरह स्कूल के अंदर भी क्या होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं, कुछ पॉलिसीज़ होती हैं, किस तरह एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने हैं, जैसे हाफ सिलेबस हो जाए, जैसे ट्वेंटी परसेंट सिलेबस हो जाता है, तब फिफ्टी परसेंट सिलेबस कंप्लीट होने के बाद एग्ज़ाम कंडक्ट होते हैं, असाइनमेंट्स होती हैं, टर्म एंड एग्जामिनेशन होती है। ये जो सब होता है, ये सब आता है Organisational Compliance में। किस तरह एक, एक फ्रेमवर्क जो हम तैयार करते हैं इंस्टीट्यूशन के अंदर, उसे बोलते हैं Organisational Compliance। ये आपका है जो, ये आप देख लीजिए। Compliance is a comprehensive program that helps institutions, बोलता है इंस्टीट्यूशन को हेल्प करता है, and the employees conduct operations and activities ethically. वो किसको हेल्प करता है, इंस्टीट्यूशन के अंदर एम्प्लॉयज़ को हेल्प करता है, and with the highest level of integrity and compliance with legal and regulatory requirements. अब देखिए need and need of compliance programs in organisation, बोलते हैं क्या नीड है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ये नीड्स। देन फैक्टर्स देखिए कौन कौन से फैक्टर्स हैं। तो देन देखिए elements of an effective organisation compliance programs, कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, training and education, lines of communication, internal compliance monitoring, ये सब इसके एलिमेंट्स आ गए। ये था आपका Organisational Compliance, किस तरह मैनेजमेंट के अंदर, इंस्टीट्यूशन के अंदर किस तरह काम वर्क करता है, किस तरह, उम, जो है पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, तो उन्हें कैसे उन्हें, उम, वर्क में लाया जाता है, ये सब आता है Organisational Compliance के अंदर। Thank you and have a nice day.